वेल्कम बेक टू माई चानल आज हम इस वीडियो में करेंगे क्लास एर्थ हिंदी मंजरी भुक का पार्थ पांच अपराजिता अपराजिता का अर्थ होता है जो कभी हारी ना हो जिसने कभी हार ना मानी हो इस पार्थ की लेखिका है गौरापंत जी और प्रस्तुत पार्थ में एक दिव्यांग लड़की के बारे में उन्होंने वर्णन किया है कि किस प्रकार से उसका जो साहस्ता अदमे साहस जिसे दबाया ना जा सके और उसके विलक्षन प्रतिभा का वर्णन करते हुए ये इस पश्च किया है कि व्यक्ति का अगर इक्षा शक्ती द्रण हो तो वो विपरीत परस्तितियों में भी अपने लक्ष को प्राप्त कर सकता है अगर परस्तितियों उसके अनुकून ना हो तब भी वो अपने लक्ष को हासिल कर सकता है तो चलिए हम कहानी पढ़ते हैं साथी साथ मैं आपको एक एक शब्द का अर्थ बताती चलूँगी कभी कभी अचानक ही विधाता हमें ऐसे विलक्षन व्यक्तित से मिला देता है विलक्षन यानि अदुभूत जिसे देख स्वैम अपने जीवन की रिक्तिता बहुत चोटे लगना लगती है रिक्तिता यानि कमी तो हमें अपनी जीवन की कमी तब चोटी लगती है जब हम किसी और को देखते हैं जो हमसे भी ज़ाधा कटनाईयों में है हमसे भी ज़ाधा परेशानी में है तब हमें लगता है भले ही उस अंतर्यामी ने हमें जीवन में कभी अकारां ही डंडित किया हो किन्तु हमारे किसी अंग को हम से विच्छिन यानि अलग नहीं किया हमें उससे वंचित नहीं रखा हमें पूर्ण शरीर दिया है कार्र करने के लिए फिर भी हमें से कौन मानव ऐसा है जो अपनी कठिन परिस्तित्रियों में विधाता को दोशी नहीं ठहराता हमेशा हम भगवान को कोशते रहते हैं हे भगवान हमारे साथ ऐसा क्यों किया हमें ये क्यों नहीं दिया हमें ये क्यों ऐसा नहीं किया तो इस तरह से हम हमेशा भगवान को दोशी करार बताते रहते हैं कि सारी गलती भगवान की है आगे बढ़ते हैं मैंने अभी पिछले ही महीने एक ऐसी अभिशप्त काया देखी है जिसे विधाता ने कठोर्तम डंड दिया है किन्तो उसे वह नत मश्तक आनंदी मुद्रा में जेल रही है विधाता को कोस कर नहीं तो यहां पर लेकिका करताती है कि उन्होंने पिछले ही महीने एक ऐसी शरीर को देखा है यानि एक ऐसी लड़की को देखा है जो शापित है जिसको अभिशाप मिला है जिसको भगवान ने कठोर्त डंड दिया है उसके बावजूद वो विधाता को कोस नहीं रही है बलकि अ आनन्द मुद्रा में झेल रही है नत्मश्टक यानि सर जुका कर उसे उसमें अपना लिया है उसकी कोठी की अहता होती है जो एक दिवार दूसरे दिवार से जुड़ी हुई हो तो यहां पर वो बता रही है कि उसकी कोठी की आहिता एकदम हमारे बंगले के आहते से हुई थी अपनी शांदार कोठी में उसे पहली बार कार से उतरते देखा तो आश्चर से देखती ही रह गई कार का दर्वाजा खुला एक प्रोणा प्रोणा यानि एक अडल्ट लेडी जो थी उसने उतर कर पिछली सीट से एक वील चेयर निकाल कर सामने रग दी वील चेयर यानि जिस चेयर में पईये लगे हो जो पईयों के द्वारा चल सके और फिर वो औरत भीतर चली गई दूसरे ही चड़ बिना किसी सहारे के कार से एक योगती ने अपने निरजीव निचले धर को बड़ी दक्षता से नीचे उतारा निचला धर जो था उसका बेजान था द लक्षिता यानि बिल्कुल कुशलता पूर्वक उसने अपने बॉडी को बाहर किया फिर बैसाखियों से ही वो वीलचेयर तक पहुची और बैट गई बैसाखिया होती है कोई अपंग होता है तो वो बैसाखियों के सहारे चल सकता है बड़ी तटस्ता से तटस्ता का वीलचेयर के सहारे अंदर को ले गई भीतर चली गई मैं फिर नियत समय पर रोज वो नियत समय यानि उसी ठीक समय पर उसका विचित्र आवा गमन देखती आवा गमन यानि आना जाना और आशर चकित रह जाती ठीक वैसे ही जैसकि कोई मशीन जो है वो कारे करती है बटन दबाया और वो ओन हो गई बटन बंद किया वो ओफ हो गई इस प्रकार से वो विलकुल काम करती थी धीरे धीरे मेरा उससे परिचे हुआ कहानी सुनी तो दंग रह गई जब लेखिका ने उस लड़की से पूछा जब उसको उसका परिचे मिला तो उसको काफी हैरानगी अति अमानिवी धैर एवं साहस से ज्येलती वे बित्टे भर की लड़की बित्टे भर यानि चोटी से लड़की मुझे किसी देवांगना से कम नहीं लगी देवांगना यानि देवी से कम नहीं लगी यानि उसकी जब कहानी उन्होंने सुनी तो उसके जो चोट लगी थी उसके उपर जो दुख के पहार तूटे थे उसको वो जेल रही थी इसलिए लेखिका ने उसे देवांगना कहा है कि मुझे वो किसी देवी से कम नहीं लगी मैं चाहती हूँ कि मेरी पंक्तियों को उदास आखो वाला वै गोरा यहाँ पर एक व्यक्ति की बात कर रही है जिसका रंगोरा है और वो काफी उदास है और लेखिका चाहती है कि इन पंक्तियों को वो भी पढ़े उजले वस्तरों से सज्जित जो साफ सुत्रे कपड़े पहने हुए था और मेगावी यूवक था यानि काफी ब्रिलियंट स्टुडेंट था और लखनों में उससे वो मिली थी जिसे मैंने कुछ महापूर्व अपनी बहन के यहाँ देखा था जिसको लेकिकाने कुछ महीने पहले अपनी बहन के यहाँ देखा था वह IAS की परिख्षा देने इलहाबाद गया था IAS का मतलब Indian Administrative Services तो उसकी परिख्षा देने के लिए वो इलहाबाद गया था लोटते समय किसी स्टेशन पर चाय लेने के लिए उत्रा तो गाड़ी चल पड़ी वो चाय लेने के लिए स्टेशन पर उत्रा था और गाड़ी चल दी थी और उसको कुछ समझ नहीं आया तो चलती ट्रेंड में वो हाथ में कुलहड लिए चड़ने का प्रयास कर रहा था और गिर पड़ा और पईयों के नीचे उसका हाथ पड़ गया तो प्राण तो बच गया यानि उसकी जान बच गई पर बाया हाथ जो था वो कट गया वे विचिन ने भुजा विचिन मतलब होता है अलग हो जाना उसकी जो बाजू थी वो अलग हो गई थी इस कारण वो अपना मानसिक संतुलन खो बैठा था पहले दुख बुलाने के लिए नशे की गोलियां खाने लगा था फिर नूर मंजिल में शरण ली थी नूर मंजिल लखनों में इस्तित एक मानसिक चिकित साला है जहां पर उसको शरण लेनी पड़ी केवल एक हाथ खो कर ही उसने हतियार डाल दिये थे यानि अपनी जिंद पुल है पुत्फुल का अड़त होता है प्रसन रहती है चहरे पर विशाद की विशाद यानि दुख की एक रेखा भी नहीं है बुद्धि दीपती आँखों में अदम ये उत्सा है जो उत्सा जिसे दबाया ना जा सके और उसकी आँखों में जो चमक है जो उसके अंदर उत्सा है प्रतिपल प्रतिचण भरपूर प्रतिपल प्रतिचण का मतलग हर पल उसमें एक तीवर ज्यान पाने की इक्षा है जी जी विशाकार्थ होता है ज्यान पाने की चाहा और फिर फिर कैसी महत्वकान शाएं और इतना ही नहीं उसके अंदर इतनी सारी इक्षाएं ह इतने सारे उसके लक्ष हैं कि वो कभी भी अपनी जीवन की कमी को अपने आसपास भटक नहीं नहीं देती है मैडम आप लखनो जाते ही क्या मुझे Drug Research Institute से पूछ कर बताएंगी कि क्या वहाँ आने पर मेरा विशह Microbiology से संबंदित कुछ सामगरी मिल सकेगी तो यहाँ पर वो चंद्रा जो है उसने लेखिका से पूछा था कि Drug Research Institute में आप पता करके बता सकती है कि Microbiology जिसे हम शूख्ष्म जैविका बोलते हैं एक subject होता है शूख्ष्म जी विग्यान वहाँ पर वो अपना बायोडेटा समिट करना चाहती थी इस कारण वो लेखिका से कह रही थी क्या आप पता करके बता सकती है मैडम आप कह रही थी कि आपके दामाद हवाई के East West Center में है क्या आप उन्ही मेरा बायोडेटा भेज कर पूर्च सकेंगी कि मुझे वहाँ की कोई fellowship मिल सकती है fellowship यानि जो शोद चात्र होते हैं जो research कर रहे होते हैं उन्हें मिलने वाली चात्रवती यानि merit जो होती है उसकी बात हो रही है यहां कभी सामान इसी हड़ी तूट जाती है या फिर पैर में मोच आ जाती है तो प्राण ऐसे कंठगत हो जाते हैं यानि हम लों को जड़ा सी समस्या होती है कोई हड़ी तूट गई या पैर में मोच आ गई तो ऐसा लगता है जैसे जान गले में अटकी है जैसे विपत्ती का आकाश सिर्पर तूट पड़ा है सर पे मुसीबत आ गई है और इधर ये लड़की पूरा निशल धर सुन धर जो है उसको लेकर भी उसकी बोटी-बोटी यानि उसकी हर चीज बिल्कुल फड़क रही है इतनी जादा वो एक्साइटेड रहती है उत्साप से भरी हुई रहती है उच्छी नौकरी की एक नीरस करवट ही उसकी निरंतर पतिभा डूपती जा रही है और आजकल वह IIT मदरास यानि चन्नाई में काम कर रही है जन्ब के अठारवे महीने में ही उसके गर्दन के नीचे का पूरा शरीर पोलियो से निर्जीव हो गया था उसे पोलियो हो गया था इस कारण उसका जो नीचे का धर था उसने कारी करना बन कर दिया था उसके किस अध्भुट साहस की नेती का अंगूठा दिखा दिया लेकिन जो उसका साहस था उसने अपने इस बुरे समय को भी ठेंगा दिखा दिया, अहूठा दिखा दिया और हार नहीं मानी, अपनी थीसिस पर डॉक्टरेट कर ली होगी मैडम मैं चाहती हूँ कि कोई मुझे सामान निसा भी सहारा ना दे, यहाँ पे चंड्रा की खौईश थी कि कोई मुझे हपंग ना समझे, बे सहारा ना समझे। मैं मेरी कार जो है, वो मुझे चलानी मेरी मा को चलानी पड़ती है। तो वह ये बताती है कि उसने कैसा नक्षा बनाया है जिसमें अगर नीचे का हिस्सा कारिणा भी करता हो, तब भी वो इनसान काडी चला सकता है। ये देखिए मैंने अपनी प्रयोग शाला में अपना संचालन को सुगम बना लिया है और मैं अपना सारा काम अब स्वैम निप्टा लेती हूँ और इस तरह से उन्होंने लेखिका को तस्वीरें दिखाई तो ये तो हो गया इस पार्ट का पहला भाग इसका आगे का भाग हम अगले पार्ट में करेंगे और इस पार्ट के प्रशन अभ्यास चाहिए तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको कैसा लगा ये मुझे कमेंट शेक्शन में ज़रूर बताईएगा और कोई सुझा हो तो वो भी आप कमेंट शेक्शन में लिखकर मुझे बता सकते हैं धन्यवाद अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर लिया है तो कर लें जिससे कि आपको आने वाले वीडियो के अपडेट्स मिल सकें पसंद आया है तो लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें